Hello guys, good morning, welcome back to my channel. तो गाइस हम जा रहे हैं अपनी मम्मी के घर दौड़ते दौड़ते, क्योंकि अभी ना बारिश छुटी हुई, इतनी बारिश हो रही है कि बारिश जो है रुकने का नाम नहीं ले रही है। तो मम्मी मतलब मेरे भैया पता नहीं कब सो आए थे ना सब लोग, तो भैया मेरे लगता है पता नहीं कब जल्दी चले गए और भैया के पीछे जो है मम्मी भी चली गई और बाद में हम लोग जा रहे हैं अभी इस वक्त। रास्ते में मैं और मेरी बहन और बेबी है, आदित्य को मैं स्कूल छोड़कर आ चुकी हूँ। तो हम जा रहे हैं मम्मी के घर, क्योंकि मम्मी के जैसे कि मैं बता चुकी हूँ कि मम्मी के घर में ना बहुत बड़ा पेड़ जो है वो गिर गया है। गाइस Hamara Ghar जो है टूट गया, हम बर्बाद हो गए गाइस, हम कहीं के नहीं रहे। और गाइस क्या बताऊँ मैं आपको, देखिए मैं आपको ना वीडियो में आगे आगे दिखाती हूँ कि क्या क्या हुआ है, कैसे हुआ है। देख लीजिए कितनी बड़ी पेड़ है और कितनी मोटी पेड़ है और कौन से साइड से कौन सा साइड तक गिरा हुआ है, देख लीजिए। देख लीजिए कितनी मोटी है। मैं आपको ना आगे और अच्छा से दिखाने वाली हूँ। अभी मैं अच्छा से वीडियो जो है नहीं ले पा रही हूँ, मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं बहुत अच्छे से आपको दिखाऊँ। और गाइस इतना मतलब ख़राब लग रहा है इस वक्त, इतना ख़राब लग रहा है कि मैं आपको बता नहीं सकती। सोचिए हम लोग मतलब घर ऐसा हो जाए तो गाइस हम तो बेघर हो गए ना, कैसे रहेंगे हम। हमारा घर मतलब मेरी माँ का घर है गाइस, मेरी मम्मी का घर है, जहाँ मैं डेली आती जाती हूँ। और देख लीजिए किस तरीके से टूटा है, कितनी मोटी पेड़ गिरी हुई है गाइस। तो गाइस ये ये जो पेड़ है ना रात को टूटी हुई थी, कल रात को आठ मतलब सात बजे टूटी हुई थी। इतनी ज़ोर की बारिश आंधी तूफान आया था ना, इस वजह से गिर गए। और देखिए मेरी बहन से रोआ भी नहीं जा रहा है, वो कह रही है कि मैं क्या बताऊँ, मुझे इतना रोना आ रहा है कि मतलब हंसी भी कंट्रोल नहीं हो रही है, मतलब रो ही नहीं पा रही है, <laughs> ये ऐसे कह रही है। और देख लीजिए हमारा घर ऊपर का जो भी बारिश का मट्टी पानी पत्तों की जो होती है ना, देख लीजिए किस तरीके से हमारा जो घर है वो बिखर चुका है, पूरे सामान इधर उधर हो चुके हैं। मम्मी यहाँ सुबह सुबह आ गई थी और आकर गाइस किचन तो ठीक है, लेकिन क्या बताऊँ, अब मैं आपको दिखाती हूँ कि कहाँ पे टूटा हुआ है। देख लीजिए यहाँ पर ना गाइस, ध्यान से देखिएगा, ऊपर के साइड में देखिए यहाँ पे टूटा है, कितनी भयंकर टूटी हुई देख लीजिए। बहुत पानी गिर रही है गाइस, बहुत पानी गिर रही है बारिश, और बारिश तो रुकने का नाम भी नहीं ले रही, इतनी बारिश आ रही है, इतनी बारिश हो रही है कि पूछिए मत। बहुत तकलीफ और बहुत ही दुख भरी हो गई है हमारी ज़िंदगी, बहुत ही बुरा लग रहा है। तो मैं आपको ना घर के पीछे के साइड से दिखा रही दिखा रही हूँ, देखिए कहाँ से कहाँ तक गिरा हुआ है और कितना लंबा है ये वाला जो पेड़ है। ये आम का पेड़ है और काफ़ी मोटा है, दूर से आपको पतला लग रहा होगा लेकिन बहुत मोटा है गाइस, क्या बताऊँ मैं आपको।
तो रात को जैसे गिरा ना तो मम्मी सब लोग मेरे घर आ गए थे अचानक से ये लोग। तो फिर वहीं पे रात भर रुके और गाइस नींद किसी आती, सबको टेंशन थी। फिर जैसे तैसे इन लोगों ने रात काटा और आ गया। और यहाँ पे देखिए ये दो लोगों को मतलब बुलाया गया है पेड़ काटने के लिए। तो ये लोग कह रहे हैं कि अभी बारिश बहुत हो रही है तो हम बरसात में नहीं काट सकते हैं, जब बारिश रुकेगी दो तीन दिन धूप होगा तब ये काटेंगे। ये जो अंकल दिख रहे हैं ना, इन्होंने आदमी बुलवाया है क्योंकि इनका मैंगो ट्री है जो हमारे घर के ऊपर गिर चुका है, तो इन्होंने बुलवाया है। ये आंटी ये अंकल बहुत ही महान, बहुत ही अच्छे लोग हैं ये। और मेरी मम्मी तो सदमे से बाहर ही नहीं आ रही है, देख लीजिए किस तरीके से कहाँ कहाँ जाकर देख रही है। और गाइस यहाँ पे ज़्यादा देर रुकना भी ठीक नहीं है बच्चों को लेकर, तो मैं यहाँ से तुरंत निकलने वाली हूँ। तो मैं अब जा रही हूँ। तो अब मैं निकल रही हूँ गाइस। और ये वाला जो टाइम है रात का टाइम हो रहा है, जैसे कि साढ़े नौ का टाइम। मेरा मन काफ़ी दुखी था, तो मेरे हस्बैंड भी जल्दी आ गए थे घर। आकर ये मम्मी के घर ही आए थे और आने के बाद हम घर आ गए। और हस्बैंड ने बनाया है डिनर, जैसे आलू की सब्जी, Daal Chawal और ये फोफी, ये मतलब हस्बैंड ने बनाया है। और भाई इन्होंने खाना बना दिया है, तो कह रहे हैं कि चलो खाना तुम ही निकाल दो, क्योंकि टेंशन में रहने से, भूखा रहने से, दुखी रहने से कुछ ठीक नहीं होगा। देखते हैं क्या होता है। लेकिन गाइस परेशानी की बात ये हो रही है कि वो झाड़ जो है, पेड़ जो गिरा है, उसे हम काट भी नहीं सक रहे क्योंकि बरसात रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। जब बारिश रुकेगी तब लोग जो है काटेंगे। तो यहाँ पर ना मैं आदित्य की प्लेट लगा रही हूँ। तो जैसे कि मेरे हस्बैंड भी ना जल्दी आ गए, वो नहीं जाना चाह रहे थे, लेकिन मैंने कहा कि चले जाइए। और बेटा भी नहीं जा रहा था स्कूल, तो मैंने कहा कि जाओ जाओ, घर में रहने से कुछ ठीक नहीं होने वाला है, हम कुछ नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे ना आदित्य का प्लेट लगा रही हूँ। तो बहुत ज़िद करने के बाद हस्बैंड और बच्चे जो है स्कूल गए, ड्यूटी गए, और ये लोग जो है जल्दी जल्दी घर भी आ गए। हस्बैंड जैसे कि थोड़ा लेट ही आते हैं, लेकिन आज ना ये मतलब पाँच छः बजे आ गए थे। कह रहे थे मुझे भी मन नहीं लग रहा था इस वजह से। तो ये है हमारा नाइट का डिनर प्लेट, आलू की सब्ज़ी, फोफी, चावल, दाल। गाइस खाना तो खाना है ना गाइस, भूखे से कुछ ठीक नहीं होता है, तो हम खा रहे हैं, आप भी खाइए, एंजॉय कीजिए और अपना जो सपोर्ट है वो हमें देते रहिए, हमारे साथ अपना जो सपोर्ट बनाए रखिए। और मैं आपसे गाइस अभी मिल रही हूँ, सुबह सुबह नौ बजे का टाइम हो रहा है। मैं आदित्य को स्कूल छोड़ के आ चुकी हूँ, हस्बैंड ड्यूटी जा चुके हैं और मैं यहाँ बाहर आई थी कुछ अपलोड करने। तो देखिए मौसम कैसा किया हुआ है, बहुत काला मौसम किया है गाइस। जैसे मैं ना यहाँ एक दो मिनट रुकी, उसके बाद मैं घर में भाग गई क्योंकि बहुत तेज़ी से बारिश आने ही वाली थी। जैसे मैं रूम में एंटर की ना तो बारिश जो है बहुत ज़ोर की आई। गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay friends, bye bye.